कैसे एक न्यूज़पेपर बेचने वाला लड़का वर्ल्ड का सबसे रिचेस्ट पर्सन बना और कैसे उसने अपने टेन थाउजेंड डॉलर्स को हंड्रेड बिलियन डॉलर्स में कन्वर्ट किया। जी हाँ, तो आज हम बात करने वाले हैं the Oracle of Omaha, मतलब Warren Buffett के बारे में। डरिए मत, ये वीडियो आपको कोई लेक्चर देने के लिए नहीं बनाया गया है जिसमें आपके ग्रैंडपा टाइप में आपको लेक्चर दूंगा। ये वीडियो मैंने अपनी विजडम शेयर करने के लिए बनाया है और आपको वो सब सिखाने के लिए बनाया है जो Warren Buffett अपने इन्वेस्टमेंट में करते हैं। इस वीडियो में हम Warren Buffett के वो सात रूल्स देखेंगे जो वो फॉलो करते हैं और जिससे वो अपना फॉर्च्यून बनाते हैं। इसके साथ ही उनकी साइकोलॉजी को भी समझेंगे। आपने बहुत बार एक चीज़ देखी होगी कि कुछ लोग जो होते हैं वो जस्ट अपना फ़ोन उठाते हैं और व्हाट्सएप या किसी ने फ़ोन पे या जस्ट पार्टी में किसी ने बोल दिया कि यार ये स्टॉक ऊपर जाने वाला है, तो उसमें इन्वेस्टमेंट करने लग जाते हैं। वहीं पर आपको रुकना है और सोचना है, क्या मैं इसमें जो पोजीशन बना रहा हूँ वो मैं दस मिनट के लिए बना रहा हूँ या दस घंटे के लिए बना रहा हूँ या दस दिन के लिए बना रहा हूँ। और जब आप उस हद तक डिसीजन ले लेते हैं कि यार इस स्टॉक में जो पोजीशन बना रहा हूँ अगर ये मैं दस साल तक भी रखा ना तो मुझे कोई नुकसान नहीं है, तभी आप उस स्टॉक में पोजीशन बनाइए। तो रूल नंबर वन जो है Warren Buffett का वो है, don't buy a stock for ten minutes if you are not going to hold it for ten years. Nineteen eighty eight में कोका कोला के one point three billion dollars के शेयर खरीदे थे Warren Buffett ने, जिसकी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में वैल्यू हो गई twenty four point eight billion dollars. यही नहीं, हर साल उस होल्डिंग से उनको around seven hundred million dollar का डिविडेंड आता है। तो ये हुई ना सही इन्वेस्टमेंट की बात। मैं आपको बोलूँगा हर समय आप पैसा ही बनाइए, आप कभी पैसे को लूज मत कीजिए। तो आप बोलेंगे यार क्या बात कर रहा है, कैसे कमाएंगे, क्या है? वेल, यही है रूल फाइट क्लब का, but fight club for your wallet. और यही है rule number two Warren Buffett का, नेवर लूज मनी। और वो बोलते हैं कि इस रूल को कभी भूलना मत। अगर आपने अपने इन्वेस्टमेंट में फिफ्टी परसेंट गवा दिए ना, तो आपको अपने दूसरे इन्वेस्टमेंट में हंड्रेड परसेंट बनाने पड़ेंगे उसको मेकअप करने के लिए। इसीलिए बोल रहा हूँ नेवर लूज the money. अभी चलिए तो हम मीट्स एंड पोटैटोज की बात कर लेते हैं जो स्टॉक मार्केट में है। आप में से बहुत सारे लोग कंपनी की वैल्यूएशन कैसे काउंट करते हैं, शेयर का प्राइस देख के सोचते हैं कि ये कंपनी अच्छी है। आप तो कंपनी के बारे में कुछ भी नहीं जानते, बट जस्ट र्यूमर्स या न्यूज़ में कुछ सुन लिया और उस कंपनी के शेयर्स देख लिए और आपको लगने लग जाता है वो कंपनी सही है। वहीं पर Warren Buffett क्या करते हैं, वो उसके प्राइस को ना देखते हुए वो खाली कंपनी को टैली करते हैं और उस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं rather than investing in the shares. अगर वो शेयर्स खरीद के भी उसको होल्डिंग बना रहे हैं उस कंपनी में, इसका मतलब ये वो कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं ना कि शेयर्स में। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ। आपने बहुत सारे स्टार्टअप्स या कंपनियां देखी होगी जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है और आपको लगता है कि वो ग्रो करेगी, क्योंकि आपको लगता है कि वो कंपनी अच्छे मैनेजमेंट से चल रही है, वो वर्थ है।
तो क्या आप उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे? हाँ, तो आप कंपनी में शेयर होल्डिंग ले रहे हैं, ना कि आप उस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर्स बाय कर रहे हैं। और यही थॉट प्रोसेस रहती है Warren Buffett की, और इसी को बोला जाता है बाय बिलो intrinsic value. इसका एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं। आपने कभी डिस्काउंटेड कैश फ्लो का नाम सुना है? Warren Buffett discounted cash flow पर काम करते हैं। उन्होंने दो हज़ार सोलह में एप्पल के शेयर्स बाय किए थे और उनको पता था कि इनके पास कैश सरप्लस है, मतलब कंपनी क्रेडिट पे नहीं चल रही है, कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत बढ़िया है, उनका विजन क्लियर है और उनके पास कैश है उल्टा, ऐसा नहीं कि वो डेप्ट में है। तो उन्होंने उसमें इन्वेस्टमेंट डाल दिया दो हज़ार सोलह में, और आप बिलीव नहीं करेंगे आज इन्वेस्टमेंट कितना है। आप खुद इंटरनेट पर सर्च कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। इसमें एक एनालॉजी मैं आपको देना चाहूँगा। जब भी आप कोई कार लेने जाते हैं तो आप ये सोचते हैं कि मैं सेकंड हैंड लूँ या फर्स्ट हैंड लूँ, बट क्या होगा अगर मैं आपके सामने दो कार रख दूँ, एक बिल्कुल ब्रांड न्यू कार है जो आपको शोरूम से उठानी है जिसका प्राइस भी अच्छा रहेगा, और दूसरी कार है जो दिख गंदी रही है बट जब आपने उसके अंदर जाके चेक किया तो सारे पार्ट्स अच्छे से काम कर रहे हैं, उसकी रीडिंग प्रॉपर है, सब चीज़ें अच्छी है, खाली बस दिख गंदी रही है। क्या आप उसको लेकर उसको रिपेंट करके चला सकते हैं और अपने बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं? डेफिनेटली हाँ। तो यही Warren Buffett करते हैं। वो क्या करते हैं, उसके खाली लुक पे नहीं जाते कंपनी के, या फिर मार्केट में क्या बोला जा रहा है उस पर नहीं जानते, वो उसके फंडामेंटल्स पे जाते हैं और वही उनका बोरिंग काम करते हैं। फाइनेंशियल रिपोर्ट को एनालिसिस करते हैं, कोका कोला पीते हैं और मैकडोनल्ड का बर्गर पिज्जा खाते हैं। कभी आपने ये सुना है stick to your circle of competency? इसका मतलब होता है नो your limitations. मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ? वेल, बहुत बार आप फोमो में आके कुछ कंपनीज में पैसा डालते हैं या कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट्स करते हैं जिसको आप समझ ही नहीं पाते हैं। आपने बहुत बार लोगों को क्रिप्टो करेंसीज में पैसा डालते हुए देखा होगा, जबकि वो उसको समझते ही नहीं वो कैसे काम करती है, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है। जस्ट because सब डाल रहे हैं या फिर फियर ऑफ मिसिंग आउट है इसलिए मैं डाल देता हूँ। Warren Buffett क्या बोलते हैं इसके बारे में कि never invest in a business which you don't understand, और यही उनका रूल नंबर फोर है। कुछ लोग क्या करते हैं, cigar butt stocks find out करते रहते हैं, मतलब पेनी स्टॉक के बारे में सर्च करते रहते हैं और सोचते हैं कि उससे पैसा बन जाएगा। और यही गलती Warren Buffett ने भी अपने करियर में अर्ली स्टेज में की थी, पर उन्हें आज समझ में आ गया। और आज वो क्या बोलते हैं पता है? It's far better to buy a wonderful company at a fair prices than a fair company at a wonderful prices. इसको एक और एनालॉजी से समझ लेते हैं। जब भी आप कार लेने जाते हैं तो आपके पास दो कार के ऑप्शन है। एक कार जो आप इनिशियल इन्वेस्टमेंट डालेंगे और ट्वेंटी ईयर्स तक आपको बहुत स्मूथ चलेगी, कोई इशू नहीं रहेगी, और दूसरी कार आपको चीप पड़ रही है पर वो हर महीने ब्रेकडाउन होगी। तो आप कौन सी चूज़ करेंगे, फर्स्ट वाली इसी को बोलते हैं value investing. और यही rule number five of Warren Buffett, which says don't buy cigar butts. Warren Buffett अक्सर जो बात करते हैं वो कॉन्ट्ररी होती है जो यूजुअल बिलीफ होते हैं या जनरल बिलीफ्स होते हैं। कैसे, मैं बता देता हूँ। Be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. और यही उनका रूल नंबर सिक्स है और यही उन्होंने करके भी बताया है। टू थाउजेंड एट में जब रिसेशन चल रहा था, जब सब लोग सेल कर रहे थे, तब वो बाय कर रहे थे। आपको गोल्डमैन सैक्स का नाम सुना होगा आपने, मतलब it's like top firm of investing, मतलब इन्वेस्टमेंट रेट्स और जो भी होता है वो, मतलब उनके पास बहुत ही एडवांस सॉफ्टवेयर हैं और बहुत ही वर्ल्ड के टॉप माइंड्स हैं। टू थाउजेंड एट में जब वो कंपनी मतलब अच्छा नहीं कर रही थी because of the recession, तब उन्होंने उस कंपनी में इन्वेस्ट किया था और आज वो उनकी मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी में से एक है जो उनकी शेयर होल्डिंग बढ़ी हुई है। आप में से बहुत सारे ट्रेडर क्या करते हैं कि यार मार्केट ऊपर जा रहा है, पर्टिकुलर स्टॉक ऊपर जा रहा है तो बाय कर लो, ऊपर ही जाता रहेगा। वेल बट Warren Buffett इसका कॉन्ट्रेरी सोचते हैं, वो शेयर प्राइस पे ना जाते हुए कंपनी के फंडामेंटल्स पे जाते हैं। Warren Buffett बिलीव करते हैं कि आपकी लाइफ में खाली तीन से चार अपॉर्चुनिटी आती है, तो आपको उनके लिए बिल्कुल देख के रखना है कि तीन से चार अपॉर्चुनिटी आने वाली है और मुझे इसी में अपना डिसीजन लेके इन्वेस्ट करना है। उनका ये भी कहना है कि अगर आपने कुछ अच्छा इन्वेस्टमेंट करने से छोड़ दिया और उसकी जगह आपने बुरा इन्वेस्टमेंट कर लिया तो वेल ये आपके लिए डबल हार्मफुल है। कैसे, मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। बैड इन्वेस्टमेंट से जो आपको लॉस होता ना, उससे कहीं ज़्यादा बेनिफिट आपको होता आपके गुड इन्वेस्टमेंट से। Warren Buffett कहते हैं opportunities comes infrequently, so whenever it rains gold put out bucket, not the thimble. That is the rule number seven. In conclusion मैं आपको बताना चाहूँगा, इंटरनेट पे बहुत सारा नॉलेज अवेलेबल है Warren Buffett के बारे में, बट कोई भी इतना डीप में जाके डिटेल्स में जाके डिस्कस नहीं करता। वो बस गोल गोल घूमते रहते हैं और एक या दो पॉइंट को घुमा घुमा के बताते रहते हैं। यहाँ पर मैंने सेवन के सेवन रूल्स समझाए और सेवन के सेवन रूल्स का क्या उन्होंने इंप्लीमेंटेशन किया, क्या उनका थॉट प्रोसेस था, वो भी समझाया। इसको समझाने के बाद मैं आपको ये नहीं उम्मीद करता कि आप Warren Buffett जैसा ट्रेड करने लग जाएंगे, पर मैं इतना श्योर हूँ कि मैंने जिसको भी ये चीज़ समझते देखा है वो ज़िंदगी में कभी भी बैड इन्वेस्टमेंट नहीं करे। और आपको ये सोच के चलना है कि investment is not like get rich quick scheme, it is like get rich sure scheme. और मैं ये नहीं कहता कि Warren Buffett ने कभी गलती नहीं की। अगर उनका इन्वेस्टमेंट देखेंगे टी एस एम सी में तो उन्होंने पोजीशंस बनाई थी और जैसे ही कुछ हुआ उस कंपनी में उन्होंने उसमें पोजीशन निकाल दी। हाँ, फिर भी उन्होंने बहुत सारा पैसा कमाया था क्योंकि उसको जो बाय किया था उस टाइम पे उसकी intrinsic value बहुत कम थी और वैसे ही वो इन्वेस्ट करते हैं, तो भी उन्होंने उसमें बहुत अच्छा पैसा कमाया, बट उन्होंने लॉन्ग होल्डिंग नहीं की। और वो आज भी एडमिट करते हैं कि उनकी वो बहुत बड़ी गलती थी और आज भी अपनी गलतियों से सीखते हैं और अडाप्ट करते हैं। तो आपको और हमको भी यही सीखना है।